हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से सरकारी हट में। तो इस वीडियो में जो है हम लोग एमसीक्यू का जो एमसीक्यू सीरीज चल रही है हमारी, ठीक है, लैब असिस्टेंट और लैब अटेंडेंट के एग्जाम के लिए, तो उसका जो है हम लोग इसमें 9th part करने वाले हैं। और ये जो चैप्टर है ये क्लास 10th की साइंस का जो है 5th chapter है, केमिस्ट्री का जो चैप्टर नंबर 5 है उसके हम लोग एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो इससे जो प्रीवियस वीडियोज है वो मैंने प्लेलिस्ट में ऑलरेडी ऐड कर रखी है, प्लेलिस्ट आप चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। बाकी प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो मैंने कमेंट सेक्शन में भी पिन कर रखा है, तो आप वहां से जाके बाकी के प्रीवियस पार्ट अगर आपने नहीं देखे तो उनको भी देख सकते हैं, ठीक है। साथ ही आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, इनकेस आपको कोई अगर डिस्कशन करना है, ठीक है, बाकी जो आपके एग्जाम कॉम्पिटिटर्स हैं उनके साथ, तो आप वहां पर जाकर अपना डिस्कशन भी कर पाएंगे। ओके, तो चलिए अब यहाँ पर जो है हम लोग ये केमिस्ट्री के अपने लास्ट चैप्टर के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो इस चैप्टर का नाम है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, which one of the following does not increase while moving down the group of the periodic table, ठीक है। तो पीरियोडिक टेबल में आपको पता है कि जो वर्टिकल कॉलम्स होते हैं उन्हें हम ग्रुप्स बोलते हैं, और जो रोज होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, पीरियड्स बोलते हैं, ठीक है। तो नीचे जब जाते हैं किसी भी ग्रुप में तो इनमें से क्या इंक्रीज नहीं होता है, तो एटॉमिक रेडियस आप सभी को पता है इंक्रीज होती है। क्यों? क्योंकि हर ग्रुप क्या होता है कि हर पीरियड में क्या होता है, जैसे जैसे हम नीचे बढ़ते जाते हैं तो हर पीरियड के बाद क्या होता है, नेक्स्ट पीरियड में क्या होता है, ग्रुप के अंदर ही एक शेल और ऐड हो जाता है, जिससे क्या होता है एटॉमिक रेडियस इंक्रीज हो जाती है। फिर मेटेलिक कैरेक्टर भी इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि नीचे जाने पर क्या होती है, एटम की जो टेंडेंसी है इलेक्ट्रॉन रिलीज करने की वो बढ़ जाती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है वैलेंसी, और उसके बाद है number of shells in an element. तो वैलेंसी जो है वो कांस्टेंट रहती है, ये आपको पता होना चाहिए किसी भी ग्रुप के अंदर, और जो नंबर ऑफ शेल्स हैं वो आपके क्या होते हैं, इंक्रीज होते रहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। तो वैलेंसी इसका करेक्ट आंसर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, on moving from left to right in a period in the periodic table the size of the atom. तो लेफ्ट से राइट जब हम पीरियड में जाते हैं तो क्या होता है, साइज जो होता है एटम का वो डिक्रीज होता है। क्यों होता है डिक्रीज? क्योंकि उसी शेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एक एक करके बढ़ते जाते हैं और जो अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो इंक्रीज हो जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, an atom of an element has the electronic configuration 282, to which group does it belong, ठीक है। तो 282 है, यानी कि ये कौन से ग्रुप में होगा, ये सेकंड ग्रुप में होगा, ठीक है। तो ये एस ब्लॉक में आएगा सेकंड ग्रुप में, क्योंकि इसका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है इसके कितने हैं, 2 हैं, तो ये किस ग्रुप में जाएगा, सेकंड ग्रुप में जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, in modern periodic table elements are arranged according to their, तो किसके अकॉर्डिंग अरेंज है, एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग है, ठीक है। अगर ये बोला जाता कि मेंडेलीव की पीरियोडिक टेबल के अकॉर्डिंग मतलब बताइए, तो उसमें क्या होता है, एटॉमिक वेट हो जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which group are inert elements place, तो कौन से ग्रुप में, ग्रुप नंबर 18 में, ठीक है, जो आपकी नोबल गैसेस है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following sets of atomic number belong to that of alkali metals, ठीक है। तो इनमें से पूछ रहा है कि एल्कली मेटल्स के जो एटॉमिक नंबर है वो कौन कौन से हैं। तो आपको पता है सोडियम है जैसे, ठीक है, तो सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, ठीक है, तो ये सारे आपके क्या है, एल्कली मेटल्स है। तो इनमें से जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 37, 19, 3 और 55, ठीक है। तो ये आपके एल्कली मेटल्स हो गए जिसमें आपका लिथियम भी आता है, तो लिथियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, 3 होता है, ओके। उसके बाद पोटेशियम का क्या होता है, 19 होता है। तो इस तरीके से आप इसको बता सकते हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the element with atomic number 14 is hard and forms acidic oxide. देखो एसिडिक ऑक्साइड बन रहा है, इसका मतलब क्या होगा, ये नॉन मेटल होगा एंड अ कोवेलेंट हैलाइड। तो कोवेलेंट से भी पता लग गया क्या है, ये नॉन मेटल है, ठीक है। To which of the following categories does the element belong, तो एटॉमिक नंबर 14 जो है किसका होता है, सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन होता है, ठीक है। तो सिलिकॉन क्या है, एक नॉन मेटल है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी नॉन मेटल, ठीक है। तो ये जो है इसमें इन्होंने गलत लिखा हुआ है मेटलॉइड, ठीक है, मेटलॉइड नहीं है सिलिकॉन, बल्कि नॉन मेटल होगा। तो इसको जो है आप एक बार अपनी तरफ से भी चेक कर लेना, क्योंकि एसिडिक ऑक्साइड जो होते हैं वो नॉन मेटल्स ही बनाते हैं, ठीक है। तो 14 जो है वो सिलिकॉन का नंबर है और सिलिकॉन क्या है, एक नॉन मेटल है, तो ये गलत आंसर दे रखा है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the amount of energy release when one or more electrons is added to the neutral atom is, ठीक है। तो जब किसी भी न्यूट्रल एटम में इलेक्ट्रॉन ऐड होता है तो जो एनर्जी रिलीज होती है उसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ठीक है। और आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होता है, जब हम इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालते हैं किसी एटम के शेल में से, तो उसे उस टाइम जो एनर्जी रिलीज होती है या जो यूज होती है उसे हम क्या बोलते हैं, आयोनाइजेशन एनर्जी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the valence shell of element A contains 3 electrons while the valence shell of element B contains 6 electron. If A combines with B the probable chemical formula of the compound is, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, इसका करेक्ट आंसर होगा A6B3, ठीक है। उसको जब सिंपल रेशियो में लेके आओगे तो क्या बन जाएगा, A2B बन जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, A2B हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा तो A के साथ कितने आएंगे, 6 आएंगे, और B के साथ कितने आएंगे, 3 आएंगे। तो 3 से 6 कैंसिल हो जाएगा, 1 2, यानी कि AB2 आएगा, यानी कि जो इसका करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन A होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर जो ये गलत दे रखा है, ठीक है। तो AB2 जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, एक मिनट में दोबारा चेक कर लेता हूँ क्या हमने बोला था, A6B3, ठीक है, A6B3 होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा, ठीक है। I am sorry, मैंने पहला वाला बोल दिया, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी, क्योंकि ए के साथ जो है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होता है, तो ए में आपके 3 इलेक्ट्रॉन है, बी में आपके 6 है, तो ए को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे और बी को 3 से करेंगे, तो A6 हो जाएगा, B3 हो जाएगा। तो जब इसको कैंसिल करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, A3 B2, मतलब सॉरी A2 B, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी वाला। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange the following elements in the order of their increasing non metallic character, ठीक है, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर का मतलब ये है कि इलेक्ट्रॉन लेने की उसकी जो टेंडेंसी है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी इसमें से कौन सी, किसकी होगी, फ्लोरीन की होगी, ठीक है। फिर किसकी होगी, ऑक्सीजन की होगी, ठीक है। तो इसका ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्योंकि हमेशा ध्यान रखना FON यानी कि फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ये सबसे ज्यादा आपके इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो फ्लोरीन की सबसे ज्यादा होती है इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी, यानी कि नॉन मेटेलिक कैरेक्टर सबसे ज्यादा उसका है, फिर ऑक्सीजन का होता है, फिर नाइट्रोजन का होता है, ठीक है। तो नाइट्रोजन इसमें दिया नहीं, तो फ्लोरीन ऑक्सीजन से हमें पता लग गया इसका करेक्ट आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ, और एक चीज मैं बता दूं कि जो FON होता है इसी के केस में क्या होता है, आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, what type of oxide would E and eka aluminium form, ठीक है, ये शायद एका एल्यूमिनियम लिखा है, ठीक है, ये समझ नहीं आ रहा क्या लिखा है, E2O3 लिखा है इन्होंने, ओके ठीक है, एक का एल्यूमिनियम लिखा है। तो एल्यूमिनियम जो होता है वो किस तरीके का आपका ऑक्साइड बनाता है, जैसे कि आपको पता होगा Al2O3 होता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड, तो E2O3 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these belong to the same period, तो सेम पीरियड इनमें से किस किस का होगा, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी यानी कि बी और सी। तो बी और सी में आप देख सकते हो 10 और 5 जो है इनका एटॉमिक नंबर है, तो 10 और 5 ये क्या होंगे, सेम पीरियड में आएंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि बी और सी के केस में आप ये भी चेक कर सकते हो इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, एक का क्या होगा, बी वाले का कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा आपका 2 8, ठीक है, और नेक्स्ट वाले का क्या होगा 2 3 होगा, ठीक है। तो ये जो होंगे आपके सेम पीरियड में आएंगे, ठीक है, एक में 3 है और एक में क्या है आपके 8 इलेक्ट्रॉन है बाहर वाले शेल में, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following property will be common in group 1 element, ठीक है, तो ग्रुप 1 एलिमेंट में क्या प्रॉपर्टी कॉमन होगी, नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, उसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following element exhibit maximum number of valence electron, तो maximum number of valence electron किसमें होंगे, ऑप्शन डी यानी कि फॉस्फोरस में, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following gives the correct increasing order of the atomic radii of OFN, ठीक है, उसी पर देखो दोबारा से क्वेश्चन आ गया। तो फ्लोरीन का जो क्या बोलते हैं नॉन मेटेलिक कैरेक्टर या फिर उसकी इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए उसकी एटॉमिक रेडियाई जो होगी वो सबसे कम होगी, ठीक है। तो फ्लोरीन की सबसे कम होगी, फिर उसके बाद ऑक्सीजन की, फिर उसके बाद नाइट्रोजन की। और आप इनको जो है पीरियोडिक टेबल में भी जब देखोगे तो इनका इंक्रीजिंग ऑर्डर इसी तरीके से आएगा, ठीक है। तो FON जो है इसका करेक्ट आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, element A has electronic configuration 2, 7, B has electronic configuration 2 8 5 and C has electronic configuration 2 8 7, which two elements with will exhibit similar chemical properties। उसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जिसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं वहां पर केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होती हैं, ठीक है। तो ए वाले में 2 7 है और सी वाले में 2 7 इलेक्ट्रॉन है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो ए और सी में जो क्या है सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज होंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following element does not lose an electron easily, तो Na आराम से करता है, मैग्नीशियम भी करता है, एल्यूमिनियम भी करता है। फ्लोरीन जो होता है वो क्या होता है आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है, ठीक है, तो वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are the characteristic of isotopes of an element. ठीक है, तो आइसोटोप में आप सभी को पता है उसमें सेम एटॉमिक नंबर होता है और डिफरेंट एटॉमिक मास होता है, ठीक है, ओके। और साथ ही मैं ये बता दूं कि केमिकल प्रॉपर्टीज भी आइसोटोप में सेम होती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड और फोर्थ वाला, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इसमें थर्ड भी दे रखा है, थर्ड क्या है, isotopes of an element show same physical properties, ठीक है, ओके। तो ये जो है ये आंसर गलत दे रखा है, इसका आंसर जो होगा वो डी वाला होगा, क्योंकि फिजिकल प्रॉपर्टीज जो होती है वो आइसोटोप की अलग अलग होती हैं, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टीज उनकी सेम होती हैं, ठीक है। ये हम पहले भी डिस्कस इसको कर चुके हैं, तो इसका ध्यान रखना, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, an element X has mass number 40 and contains 21 neutrons in its atom, to which group of the periodic table does it belong. ठीक है, तो इसका मास नंबर 40 है और 21 न्यूट्रॉन्स है, ठीक है। तो 21 न्यूट्रॉन्स का मतलब ये है कि इसमें कितने प्रोटॉन्स होंगे, 19 होंगे। क्यों? क्योंकि मास नंबर जो आपका बनता है वो किससे बनता है, प्रोटॉन के और न्यूट्रॉन के नंबर से। उनको जब जोड़ते हैं तो हमें क्या मिलता है, मास नंबर मिलता है। तो मास नंबर अगर 40 है और 21 अगर उसमें से न्यूट्रॉन्स हो गए तो इसका मतलब है कि 19 प्रोटॉन्स होंगे, 19 प्रोटॉन यानी कि 19 इलेक्ट्रॉन्स होंगे। क्लियर हो गई इतनी बात, ठीक है। तो इसका जो 19 इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इसका मतलब 19 जो है इसका क्या होगा, आपका एटॉमिक नंबर हो जाएगा। तो 19 जो होता है वो किसका होता है, आपका पोटेशियम का होता है, ठीक है। तो पोटेशियम जो है वो आपका किस में आता है, ग्रुप 2 में आता है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर जो है ये गलत दे रखा है, ग्रुप 1 में आता है, सॉरी, ठीक है। तो सोडियम, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम ये सब किस में आते हैं, ग्रुप 1 में आते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर मेरे अकॉर्डिंग जो है वो ए वाला होना चाहिए। बाकी अगर इसमें मेरे को कोई एनोमली लगती है तो मैं इसका जो करेक्ट आंसर है वो कमेंट सेक्शन में एक बार पिन कर दूंगा, तो आप उसको एक बार चेक कर लेना, ठीक है। वैसे मेरे अकॉर्डिंग जो है इसका आंसर ग्रुप 1 होगा, ठीक है, क्योंकि 19 प्रोटॉन्स है, इसका मतलब क्या है कि 19 इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे। 19 इलेक्ट्रॉन का मतलब ये है कि उसका 19 एटॉमिक नंबर है, 19 एटॉमिक नंबर का मतलब है पोटेशियम होगा वो, ठीक है। तो पोटेशियम आपको पता है किसमें आता है, ग्रुप 1 में आता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following properties does not match element of the halogen family, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है they are metallic nature, ठीक है। मेटेलिक नहीं होते हैं, आपको पता है हैलोजन कौन कौन होते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो ये सब क्या आपके नॉन मेटल्स होते हैं, ठीक है, गैसियस फॉर्म में होते हैं सब नॉन मेटल। फिर है up to which element the law of octave was found to be applicable, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि कैल्शियम। तो कैल्शियम तक जो है लॉ ऑफ ऑक्टेव्स एप्लीकेबल था, ठीक है, उसके आगे नहीं हो पाया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Mendeleev's periodic law the elements were arranged in the periodic table in the order of. तो मेंडलीव पीरियोडिक लॉ के according atomic masses, increasing atomic masses की वजह से उसने क्या करा था, अरेंज करा था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following elements 20 Ca, ठीक है, 8 O, 18 Ar, 16 S, 4 Be, 2 He, which of the above elements would you expect to be in group 16 of the periodic table, ठीक है। तो ग्रुप 16 में कौन कौन हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी यानी कि 8O and 16S। तो ये सब किस में हो जाएंगे, ग्रुप 16 में हो जाएंगे, ठीक है। आपको पता होगा ऑक्सीजन हो गया, सल्फर हो गया, सेलेनियम हो गया, और आपका क्या हो गया, टेल्यूरियम हो गया और पोलोनियम हो गया। तो ये सब किस में आते हैं, आपके ग्रुप नंबर 16 में आते हैं। तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं 24th question, the electronic configuration of the atom of an element X is 2, 4, 8, ठीक है। एक्चुअली ये कॉन्फ़िगरेशन जो ये गलत लिखी है, ये होगी आपकी 2, 8, 4, ठीक है, क्योंकि बीच में ऐसा नहीं हो सकता कि आपके कम इलेक्ट्रॉन्स भर दिए जाएं और बाद वाले शेल में जो वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स हो जाएं, ठीक है। तो ये क्या होगा, 2, 8, 4 हो जाएगा। In the modern periodic table the element X is placed in, तो लास्ट आप देख सकते हो वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसमें कितने हैं, 4 हैं, तो इसका जो ग्रुप हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 14 ग्रुप हो जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन सी यानी कि 14 ग्रुप। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following element would lose an electron easily, तो इनमें से किससे इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन सी यानी कि पोटेशियम। क्यों? क्योंकि आप देखो जो फर्स्ट ग्रुप होता है हमारा एस ब्लॉक में, ठीक है, जो एस ब्लॉक होता है उसका जो फर्स्ट ग्रुप होता है, तो फर्स्ट ग्रुप में ये दो मेटल्स आते हैं, सोडियम और पोटेशियम, ठीक है। तो इनके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, एक एक होते हैं, ठीक है। तो दोनों के पास एक होते हैं, तो ये सबसे ज्यादा लूज करेंगे। मैग्नीशियम में दो होते हैं, कैल्शियम में भी दो होते हैं, ठीक है। तो आप सोडियम और पोटेशियम में से अगर बात करें तो पोटेशियम जो है वो हमारा ग्रुप में नीचे की तरफ आता है, ठीक है, और सोडियम जो है वो ऊपर की तरफ आता है। तो जो मेटल्स नीचे होते हैं उनकी इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि उनके जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन होता है उस पर जो न्यूक्लियर फोर्स लग रहा होता है, न्यूक्लियस का जो फोर्स लग रहा होता है, ठीक है, वो उसका इफेक्ट कम होता है। तो इसलिए पोटेशियम में से जो है इलेक्ट्रॉन निकालना ईजी है, उसके बाद सोडियम से निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the element A B C D and E have atomic numbers 9, 11, 17, 12 and 13 respectively. The pair of element which belong to the same group of the periodic table is, ठीक है। तो इसका कॉन्फ़िगरेशन आप बना सकते हो, जिसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम आएंगे वो सेम ग्रुप में होंगे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, option A and option C, ठीक है। तो 9 और 17 हो गया, ठीक है। तो ये आप चेक कर लेना। फिर which one of the following does not increase while moving down the group of the following table, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चंस आने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। तो एटॉमिक रेडियस आपको पता है नीचे जाने पर ग्रुप में क्या होती है, इंक्रीज होती है। क्यों? क्योंकि क्या होता है हर पीरियड में क्या होता है, जैसे जैसे पीरियड एक एक चेंज होता है तो एक एक शेल जो होता है वो ऐड होता जाता है, तो ये नहीं होगा, ठीक है। मेटेलिक कैरेक्टर भी बढ़ता रहता है, अभी मैंने बताया जो आपका वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है उस पर जो न्यूक्लियस का फोर्स लग रहा होता है, ठीक है, प्रोटॉन जो उस पर फोर्स लगा रहे होते हैं तो वो कम होने लगता है जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं, जिस वजह से जो है इलेक्ट्रॉन डोनेट करना आसान हो जाता है और मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ जाता है। वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है ये कांस्टेंट रहते हैं आपके, ठीक है। तो ग्रुप में आप नीचे जाओगे, एक ही ग्रुप में आप नीचे जा रहे हो तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम रहते हैं और शेल जो होते हैं वो एटम के बढ़ते जाते हैं। तो ऑप्शन सी जो है वो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Newlands law of factors for the classification of element was found to be applicable, ये हमने कर लिया था, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है कैल्शियम, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, an element X forms an oxide X G, पता नहीं क्या लिखा हुआ है, ठीक है, in which group of the modern periodic table is the element placed, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मेरे को समझ नहीं आया, तो इसका तो इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the atomic numbers of the element sodium, magnesium, potassium and calcium are 11, 12, 19 and 20 respectively. The element have the largest atomic radii, ठीक है। तो सबसे ज्यादा एटॉमिक रेडियाई किसकी होती है आपकी? फर्स्ट ग्रुप की होती है। तो फर्स्ट ग्रुप में देखो कौन कौन आ रहा है, सोडियम और पोटेशियम आ रहा है। अब सोडियम और पोटेशियम में से जो मतलब ग्रुप में नीचे होगा उसकी रेडियस ज़्यादा होगी, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि पोटेशियम। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया? Option C potassium. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है where would you locate the element with electronic configuration 2,8 in the periodic table. तो 2,8 किस में आएगी आपकी? ग्रुप 18 में आएगी, ठीक है। ये आपका किसका एटॉमिक नंबर है? नियॉन का है, ठीक है। तो ये जिसका भी आउटर मोस्ट जो वैलेंस शेल है वो अगर फिल्ड होता है, कंप्लीटली फिल्ड होता है ऑक्टेट, तो वो नोबल गैसेस के अंदर आते हैं, यानी कि ग्रुप 18। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the valence shell for the elements for second period of the modern periodic table, ठीक है। तो सेकंड पीरियड में आप सभी को पता है कौन सा शेल आएगा, एल शेल आएगा, ठीक है। तो पहला शेल क्या होता है, के होता है, उसके बाद कौन सा होता है, एल आता है, ठीक है। तो सेकंड पीरियड का कौन सा शेल हो गया, एल शेल हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is not a correct statement about the trends when going from left to right across the period of the periodic table. अभी तक हमने ग्रुप के ट्रेंड्स के बारे में थोड़ी चीजें जानी, अब हम ये पता करेंगे कि लेफ्ट से राइट जब जाते हैं किसी पीरियड में तो क्या क्या जो है चेंज होगा, ठीक है। इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है ये पूछा गया। तो elements become less metallic in nature, ठीक है। फिर the number of valence electron increases, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो देखो इंक्रीज होते हैं, ठीक है। ग्रुप में क्या होता है, कांस्टेंट रहते हैं, एक ग्रुप में आप नीचे की तरफ जाते रहोगे, लेकिन पीरियड में जब लेफ्ट टू राइट जाओगे तो इलेक्ट्रॉन्स इंक्रीज होते रहेंगे, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। The atom lose their electron more easily, ठीक है, तो ये बात गलत है, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो जब आप लेफ्ट से राइट की तरफ जाओगे तो आपके एक ही शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन का नंबर बढ़ता रहता है, जिस वजह से क्या होता है जो इनका एटॉमिक इंटरेक्शन है वो बहुत स्ट्रांग हो जाता है। तो ये वाला जो है ऑप्शन सी जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ये स्टेटमेंट इसमें गलत है, ठीक है। ऑक्साइड बिकम मोर एसिडिक ये भी सही है, elements become less metallic in nature ये भी सही है। तो जैसे जैसे लेफ्ट से आप राइट की तरफ जाते हो तो लेफ्ट साइड में आप देखोगे मेटल्स हैं, फिर उसके बीच में मेटलॉइड्स आते हैं, और राइट साइड में क्या आते हैं आपके नॉन मेटल्स आते हैं। और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि मेटलॉइड्स जितने भी हैं, 7 मेटलॉइड्स हैं टोटल, उनके नाम आप जरूर याद करके जाएं। आपसे पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा मेटलॉइड है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the longest period of the modern periodic table is period, ठीक है। तो कौन सा लॉन्गेस्ट पीरियड है, तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन डी यानी कि 6th वाला, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the inert gas which lies in third period is, ठीक है। तो थर्ड पीरियड में जो इनर्ट गैस होगी वो कौन सी होगी, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि आर्गन, ठीक है। तो फर्स्ट पीरियड में आपकी हीलियम होती है, सेकंड पीरियड में नियॉन होती है, थर्ड में आपकी आर्गन होती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है an element with atomic number 40 is placed in period, तो 40 जो है वो किस में आएगा, तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन ए यानी कि फिफ्थ, ठीक है। तो ये जो है ये आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा कि 40 एटॉमिक नंबर जो है वो कौन से पीरियड में आ रहा है, ठीक है। तो आप उसको ऐसे करके निकाल सकते हो। वैसे मैं कोशिश करूंगा कि आपको बता भी दूं कि ग्रुप और पीरियड जो है वो किस तरीके से फाइंड किया जाता है एटॉमिक नंबर की हेल्प से, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the total number of electrons present in the first 20 elements of the periodic table is, ठीक है।
तो ये क्वेश्चन इस तरीके का क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the element with atomic number 26 will be found in group, ठीक है। तो इसमें से पूछ रहा है कि 26 कौन से ग्रुप में होगा, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप बना सकते हो। तो करेक्ट आंसर क्या आ रहा है, ऑप्शन बी यानी कि 8th group, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है eka aluminium and eka silicon are known as. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेंडलीव ने जब अपनी पीरियोडिक टेबल बनाई थी तो उसने कुछ खाली स्पेसेस छोड़ दिए थे। एल्यूमिनियम से पहले एक स्पेस छोड़ दिया था जिससे उसने बोला था कि ये एका एल्यूमिनियम है, और सिलिकॉन से पहले एक स्पेस छोड़ दिया था जिसे उसने बोला था एका सिलिकॉन है। तो ये दोनों ही मेटल्स कौन से हैं, ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गैलियम एंड जर्मेनियम, ठीक है। तो एल्यूमिनियम में देखो एलम आ रहा है तो गैलियम उससे याद कर सकते हो, ठीक है, और सिलिकॉन से पहले क्या आएगा, जर्मेनियम आ जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है when an atom of iodine becomes an iodine ion I negative the radius will be. तो देखो इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, इसमें ऐड हुआ है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, इसकी एटॉमिक रेडियस जो होगी वो इंक्रीज हो जाएगी। क्यों होगी इंक्रीज, क्योंकि देखो सेम शेल है उसमें एक और इलेक्ट्रॉन ऐड हो गया है, तो उनके जितने भी बाकी इलेक्ट्रॉन्स हैं उस वाले शेल में वो आपस में रिपल्शन करेंगे, ठीक है। प्रोटॉन का नंबर तो सेम ही है, तो प्रोटॉन जो है वो इलेक्ट्रॉन्स पे उतना ही फोर्स लगा रहे हैं, लेकिन जब इलेक्ट्रॉन का नंबर बढ़ जाएगा तो फोर्स जो है हर इलेक्ट्रॉन के ऊपर कम हो जाएगा, जिस वजह से क्या होगी, रेडियस इंक्रीज हो जाएगी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of elements are poor conductor of heat and electricity. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी यानी कि नॉन मेटल्स। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the symbol of the aluminium tungsten. तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टंगस्टन का सिंबल क्या होता है, डब्ल्यू, ठीक है, तो इसको याद रखना। टंगस्टन का सिंबल क्या है, डब्ल्यू। और टंगस्टन आपका कहाँ यूज होता है, आपके बल्ब में यूज होता है, ठीक है। तो जो हमारा बल्ब होता है, इलेक्ट्रिक बल्ब जो होता है, उसके अंदर ही मेटल को यूज किया जाता है, क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा हाई होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the element whose atomic number is given below can not accommodate in the present setup of the long form of the table, ठीक है। तो इसमें से पूछा गया कि इनमें से कौन सा एलिमेंट इसमें से नहीं आ सकता, तो उसका करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, ऑप्शन डी यानी कि 126। क्यों? क्योंकि हमारी जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है उसमें सिर्फ 118 एलिमेंट्स ही हैं, तो 126 नंबर जो है हम उसमें सेटअप नहीं कर सकते, ठीक है। फिर ये कुछ फिलिंग the blanks है, इनको छोड़ देते हैं, ठीक है। बाकी ये मैच the following वगैरह है तो ये छोड़ देते हैं। तो हमने जो है कितने टोटल क्वेश्चंस कर लिए, 43 क्वेश्चन से चैप्टर के प्रैक्टिस कर लिए। अब जो है हमारा केमिस्ट्री वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और अब जो है मैं एक और वीडियो डालूंगा केमिस्ट्री से रिलेटेड, तो उसमें जो है मैं आपको कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ, वो ज़रूर देखना उस वीडियो को, ठीक है। तो आज ही वो अपलोड हो जाएगी और उसके बाद जो है हम लोग फिजिक्स या फिर बायो वो हम डिस्कस करने वाले हैं, उसके क्वेश्चंस देखेंगे या फिर उसका थ्योरेटिकल पार्ट भी देखेंगे, ठीक है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ को जरूर लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और इससे प्रीवियस वाले जिसने पार्ट नहीं देखे हैं एमसीक्यू के वो जरूर देख लो, ठीक है। टोटल 9 पार्ट्स हो गए हैं इसको मिला के, तो सारे पार्ट्स देख डालो एक ही बार में, ठीक है। मैक्सिमम कितना लगेगा, 2.5 घंटा लगेगा, 2 से 2.5 घंटा सारे पार्ट आप देख लोगे, ठीक है। और 2x speed में भी करके आप देख सकते हो, तो आपका टाइम थोड़ा सेव हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप सभी से रिक्वेस्ट ये भी करूंगा कि टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना, इन केस कोई डिस्कशन करना होता है तो हम वहां पर उसको कर सकते हैं।